एक वीवर ने कमिन बॉक्स में पूछा है कि resort to क्या है तो आएए फ्रेंड्स उनकी confusion को खत्म करते हैं सबसे पहले इसके pronunciation पर focus कर लें इस word का सही pronunciation है resort और इस word का meaning होता है सहारा लेना या मदद लेना आएए कुछ एक जांपर्स देखते हैं ताकि आप इस बात को आसानी से समझ सकें मालनीजे अगर आपको कहना हो हम लोगों को पुलीस का मदद लेना पड़ा या हम लोगों को पुलीस का सहारा लेना पड़ा तो एस sentence के लिए आप कहेंगे we had to resort to the police या हम लोगों को पुलीस का सहारा लेना पड़ा या पुलीस का मदद लेना पड़ा आपको मेरा सहारा लेना पड़ेगा या आपको मेरा मदद लेना पड़ेगा तो एस sentence के लिए आप कहेंगे you will have to resort to me यानि आपको मेरा सहारा लेना पड़ेगा या मेरा मदद लेना पड़ेगा अगर आपको कहना हो चलने के लिए मुझे डंडे का सहारा लेना पड़ता है या चलने के लिए मुझे डंडे का मदद लेना पड़ता है तो इस sentence के लिए आप कहेंगे I resort a street to walk यानि चलने के लिए मुझे एक डंडे का सहारा लेना पड़ता है अगर आपको कहना हो सही टाइम पर या सही वक्त पर मैं आपकी मदद लूँगा या मैं आपका सहारा लूँगा तो एस सेंटेंस के लिए आप कहेंगे I will resort you on proper time यानि सही टाइम पर या सही वक्त पर मैं आपका सहारा लूँगा अगर आपको कहना हो मैं इंगलिस सीखने के लिए इस आप्लिकेशन का सहारा लेता हूँ तो एस सेंटेंस के लिए आप कहेंगे I resort this application to learn English यानि मैं इंगलिस सीखने के लिए इस आप्लिकेशन का सहारा लेता हूँ तो फ्रेंड्स उम्मीद करता हूँ यह टॉपिक आपने शांदार तरीके से सीखा कि resort to क्या है अगर आपके पास भी कोई question है तो आपका मिल बॉक्स में टाइप करें मैं जल्द आपके question पर वीडियो बनाऊंगा फिर मिलेंगे कुछ और अच्छा lesson के साथ अब तक के लिए